असलाम लेकुम फ्रेंड्स आज मैं जा रही हूँ ओमलेट बनाने क्योंकि मुझे आया था कमेंट ओमलेट बनाने का तो आज हम ओमलेट बनाएंगे चलिए श्टार्ट करते हैं यह लिया है मैंने चॉप कर लिया है प्यास हरी मिर्ची को काट लिया है और टमाटर को बारिक लिया है और इसमें मैंने लिया है धनिया की पत्ती और यहां लिया है मैंने थोड़ा सा और अब हम जा रहे हैं अम्लेट मनाओं कहाँ मैं अब इसमें अंड़ भूडब की इसमें डालूंगी कि देखिये फ्रेंट्स अब इसमें मैं ये सारे जो चौप के हुए पटकिये हैं अब इसको डाल दूँगी ये सब डालने से थोड़ा ओमलेट का टेस्ट बढ़ जाता है इसी में जंदियां की पत्ती भी मैं डाल दूँगी अब इसमें मैं नमक डाल दूँगी टेस्ट एकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी नमक डाल कर अब इसे अच्छे से मिक्स कर लोगी इसी तला से इसको घुमाते जाएंगे कि ये अच्छे से मिक्स हो जाए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये मिक्स हो चुका है अब हम गैस को अन करेंगे पैन मैंने रख लिया है अब गैस को अन करने जा रहे हैं अब ये थोड़ा सा गर्म कर लेंगे तो इसमें ओयल डाल लेंगे अब ये थोड़ा सा ओयल डाल कर तब इसमें मैं जो अन्डर डाली मिक्स की हो उसे डाल देंगे ओयल गर्म हो चुका है अब मैं इसमें अन्डर डाल दूँगी अब इसे थोड़ा थोड़ा लो फ्लैम पर अच्छे से पका लेंगे अब ये नीचे से पक चुका अब मैं इसे पलट लूँगी इसे पलट लिया है अब दूसरी साइड से मुझे इसे पकाना है ये देखिए अन्डा पक चुका है अब इसे हम निकाल लेंगे देखिए मैंने पलेट में निकाल लिया है अगर आप लोग को पसंद आया हो मेरी वीडियो तो आप लोग सस्क्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट में जरूर बताएं कि ये बना कैसा है अलाहाफिस